Hello friends, welcome to SSC coaching centre. अनुपात के प्रश्नों को देखेंगे, ठीक है। अनुपात का चैप्टर मैं आपका क्लियर कराऊंगा, सभी प्रश्नों को लेकर के आऊंगा, बस आप हमारे साथ रेगुलर बने रहिए। रेगुलर वीडियोस को देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, एक व्यक्ति की आय और व्यय का अनुपात सात अनुपात छह है। किस किस का? आय और व्यय। व्यय का मतलब होता है दोस्तों खर्च। जिन बच्चों को नहीं पता कि व्यय क्या है, अधिकतर जो नए बच्चे तैयारी करना शुरू करते हैं उनको नहीं पता होते ऐसे शब्द। तो व्यय का मतलब होता है खर्च, ठीक है। आय का मतलब इनकम और व्यय का मतलब खर्च। इनका अनुपात है सात अनुपात छह, सात अनुपात छह है, ठीक है। अब उसने कहा है यदि उसकी आय चौदह सौ रुपये हो, कितनी आय? आय है चौदह सौ रुपये। उसकी आय चौदह सौ रुपये हो तो वह कितने रुपए बचाता है, कितने रुपए बचाएगा? देखिए आय कितनी है, चौदह सौ रुपये है, अनुपात में आय कितनी है, सात है, तो इस आय में अनुपात के आय से डिवाइड कर दो, सात दूने का चौदह और दो जीरो मतलब दो सौ, ठीक है, दो सौ हो गया। अब मैं क्या करूंगा यहां पर देखिए ध्यान दीजिएगा कि दो सौ गुना दो सौ का गुना सात से करूंगा तो कितना हो गया भाई, चौदह सौ हो गया, और दो सौ को गुना छह से करूंगा तो कितना हो गया भाई, बारह सौ हो गया। उसने पूछा क्या है, उसने पूछा है कि कितने रुपए बचाता है। भाई उसने चौदह सौ रुपए कमाए, इनकम कितनी हुई चौदह सौ रुपए की, और उसने खर्च कर दिए बारह सौ रुपए। चौदह सौ रुपए में से उसने बारह सौ रुपए खर्च कर रहा है तो कितने रुपए बचा रहा है, दो सौ रुपए की बचत कर रहा है कि नहीं कर रहा, तो बचत उसकी दो सौ रुपए की हुई, ठीक है। पहला ऑप्शन सही हो गया। इस तरीके से प्रश्न को करिए, कभी गलत नहीं होगा। ध्यान से करना, गलती मत करना। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्या एक अनुपात तीन के अनुपात में है। दो संख्या, ये पहली संख्या हो गई और ये दूसरी संख्या हो गई, इनका अनुपात दे रखा है एक अनुपात तीन, ठीक है। यदि उनका योगफल दो सौ चालीस हो, योग दे रखा है दो सौ चालीस का योग। हमेशा याद रखना कि जब आपको योग दिया जाएगा तो हमें अनुपात का योग करना है, अंतर दिया जाएगा तो अनुपातों का अंतर करना है, एलसीएम दिया जाएगा तो अनुपातों का एलसीएम करना है, एचसीएफ दिया जाएगा तो अनुपातों का एचसीएफ करना है, ठीक है। अब हमारे पास यहां योग है तो हम अनुपातों का भी योग करेंगे, तो एक और तीन चार, कितना हो गया योग चार। तो इस योग में अनुपात के योग से डिवाइड कर दो, अनुपात का योग चार आया है तो चार छह चौबीस और एक जीरो साठ बार में ये कट गया। अब आपसे पूछ रहा है कि इनका अंतर कितना है, अंतर पूछ रहा है भाई, अंतर कर दो, चाहे तो अनुपात में अंतर करके सीधा गुना कर दो, चाहे अलग अलग निकाल के, मैं दोनों बताऊंगा। मैं पहले अनुपात में अंतर करके बता देता हूं। अनुपात का अंतर तीन का और एक का अंतर कितना हो जाएगा दो, साठ का गुना सीधे दो से कर दो, ठीक है, साठ का गुना दो से करेंगे एक सौ बीस, अंतर कितना आ गया भाई, एक सौ बीस आ गया, एक सौ बीस आपका सही आंसर है। अब अलग अलग निकाल के देखेंगे, साठ का गुना मैं एक से करूंगा तो साठ हो जाएगा, साठ का गुना तीन से करूंगा तो एक सौ अस्सी हो जाएगा, ठीक है। दोनों का अंतर पूछा गया था, अब साठ का और एक सौ अस्सी का मैं अंतर करूं तो एक सौ बीस ही तो आएगा, यहां पर भी एक सौ बीस आया था। चाहे अलग अलग निकाल के करो, चाहे यहां पर अनुपात का अंतर करके अंतर पूछा है ना तो अनुपात का अंतर करके उसी से गुना कर दो, ठीक है, एक सौ बीस आपका सही जवाब हो गया। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि एक हजार रुपए को बी तथा ए में तीन अनुपात दो के अनुपात में विभक्त करें तो ए को प्राप्त राशि कितनी होगी? कौन कौन दे रखा? बी तथा ए। पहले बी दिया गया तो पहले बी लिखेंगे, बाद में ए दिया गया तो बाद में ए लिखना है, इस बात को हमेशा याद रखना, ठीक है। अनुपात दे रखा है इनका तीन अनुपात दो, क्लियर। यदि एक हजार रुपए को, रुपए कितने हैं भैया? एक हजार, आपके पास जो रुपए का योग है वो है एक हजार। जब योग दिया जाता है तो मैंने क्या बोला, अनुपातों का भी योग करते हैं, तो तीन और दो पांच, तो इस योग में अनुपात के योग से डिवाइड करूंगा मैं, कितने में जाएगा, पांच दूने का दस और दो जीरो दो सौ बार में कटेगा पांच से, ठीक है। आपसे कह रहा है कि ए को राशि कितनी प्राप्त होगी, भाई दो सौ का गुना मैं तीन से करूं तो छह सौ हो जाएगा, और दो सौ को गुना दो से करूं तो चार सौ हो जाएगा, और दोनों को अगर मैं जोड़ूं तो एक हजार हो जाएगा। तो इस एक हजार रुपए की जो राशि है इसमें से ए को जो राशि प्राप्त हो रही है वो चार सौ हो रही है। ए को कितनी हो रही है प्राप्त राशि? चार को। बस हमसे यही पूछा है कि ए को राशि कितनी प्राप्त होगी, तो ए को राशि भैया चार सौ प्राप्त होगी, बस खत्म हुई बात। पहला ऑप्शन सही हो गया। बी का पूछता तो बी का इतना हो गया, क्लियर। दोनों का अंतर पूछता तो अंतर बता देते, छह सौ चार सौ का अंतर दो सौ आ जाता। जो पूछा जाएगा उसे आप बता देंगे। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है सात अनुपात ग्यारह के अनुपात पद में क्या जोड़ा जाए कि उनका अनुपात तीन अनुपात चार हो जाए। भाई बहुत बढ़िया प्रश्न है, धांसू प्रश्न कहूंगा मैं, ठीक है। देखिए आपसे कहा गया कि सात अनुपात ग्यारह में क्या जोड़ा जाए। मैंने आपको पहले जब इस तरीके के प्रश्न कराए थे तो मैंने यह भी बताया है कि अनुपात का मतलब बटा भी होता है। जैसे कि लिखा गया है सात अनुपात ग्यारह लिख रहा है, हम इसको सात बटे ग्यारह भी लिख सकते हैं। अनुपात का मतलब बटा भी होता है, ठीक है। कभी इस तरीके से लिखा होगा तो आप उस तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए सात अनुपात ग्यारह है ना, तो मैं इसे सात बटे ग्यारह लिख सकता हूं। अब कह रहा है कि इन पद में क्या जोड़ा जाए कि उनका अनुपात इतना हो जाए। क्या जोड़ा जाए हमें तो नहीं पता क्या जोड़ना है, तो हम एक्स जोड़ लेते हैं, हमें पता नहीं है ना क्या जोड़ना, तो हम एक्स जोड़ लेंगे। जोड़ लेते हैं तो क्या होता है, अनुपात हमारा तीन अनुपात चार हो जाए। अनुपात कितना हो जाए, तीन चार, तो तीन बट्टे चार, अनुपात का मतलब बटा होता है ना, तो तीन बट्टे चार हो जाए। अब क्या हो जाएगा, क्रॉस का गुना, चार सत्ते अट्ठाईस, अट्ठाईस प्लस चार एक्स, ठीक है, बराबर ग्यारह त्रिका तैतीस, ठीक है, ग्यारह त्रिका तैतीस और यहां पर तीन का गुना एक्स होगा तो ये थ्री एक्स, थ्री एक्स। अब ध्यान से देखिए, ये चार एक्स, ये तीन एक्स, ये तीन एक्स इधर लाएगा तो चार एक्स में से खत्म हो जाएगा, चार एक्स में से तीन एक्स गया तो एक एक्स ही तो बचा, बराबर। ये प्लस का अट्ठाईस इधर जाएगा तो तैतीस में से घट जाएगा, तो तैतीस में से अट्ठाईस घट जाएगा, पांच बचेगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, पांच आएगी। क्या पूछा था प्रश्न में? आपसे पूछा था कि पद में क्या जोड़ा जाए, पांच जोड़ा जाएगा, खत्म हुई बात, पांच जोड़ा जाएगा भाई, पहला ऑप्शन सही हो गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पंद्रह अनुपात उन्नीस के प्रत्येक पद में से क्या घटाया जाए कि नई संख्याओं में तीन अनुपात चार के अनुपात में हो जाए। जो नई संख्या है वो तीन अनुपात चार में हो जाए, कोई बात नहीं। अनुपात का मतलब बटा भी होता है, मैंने आपको बताया, तो पंद्रह बट्टे में से उन्नीस लिख लूंगा। पहले प्रश्न में बोला था जोड़ने के लिए, यहां बोला है घटाने के लिए। क्या घटाया जाए नहीं पता क्या घटाना है तो हम एक्स घटा लेते हैं। जब नहीं पता क्या घटाना है तो एक्स घटा लेते हैं, ठीक है। अनुपात हमारा कितना हो जाए, तीन अनुपात चार, तो अनुपात का मतलब बटा होता है तो तीन बट्टे चार लिख दूंगा मैं इसको। तो वही कैंची का गुना पहले के जैसे, चार का गुना पंद्रह में करेंगे, पंद्रह चौके साठ होता है, माइनस चार का गुना एक्स में करेंगे तो चार एक्स बराबर उन्नीस त्रिक का कितना होता है, सत्तावन होता है भाई, माइनस तीन का गुना एक्स में होगा तो ये थ्री एक्स। अब प्रश्न को सॉल्व कर लेना, आंसर आ जाएगा। देखिए ये माइनस का चार एक्स, ये माइनस का थ्री एक्स, ध्यान से समझना प्रश्न को, माइनस का चार एक्स प्लस का थ्री एक्स, मैं इस माइनस के चार एक्स को इधर ले जाऊंगा तो इधर आके ये प्लस का चार एक्स हो जाएगा, तो प्लस के चार एक्स में से माइनस का थ्री एक्स घट जाएगा तो सिर्फ एक एक्स बचेगा प्लस का, इसको मैं इधर ले जाऊंगा तो ये प्लस का चार एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब मैं इसको इधर के लेके जाऊंगा तो ये क्या है, सत्तावन है प्लस का, इधर आके माइनस का सत्तावन, तो साठ में से सत्तावन घट जाएगा तो तीन बचेगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई तीन। तो हमें क्या घटाना है, तीन घटाना है। हमने एक्स को घटाया था, एक्स का मतलब तीन को घटाना है, तो पहला ऑप्शन सही हो गया आपका, आसानी से बात क्लियर हो रही है। अब हम देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी धन को ए, बी तथा सी में तीन पांच सात के अनुपात में बांटा गया है। तीन व्यक्ति हैं आपके पास, ए अनुपाते बी अनुपाते सी, अनुपात है इनका तीन अनुपाते पांच अनुपाते सात में कोई धन बांटा गया है, ठीक है, कोई धन बांटा गया है। यदि सी का भाग ए के भाग से सोलह सौ रुपया अधिक है, यदि सी का भाग ए के भाग से, यही तो कह रहा है, यदि सी का भाग ए के भाग से सोलह सौ अधिक है, अनुपात में कितना अधिक है, सी का भाग ए के भाग से अनुपात में कितना अधिक है, आप बोलेंगे सर चार अधिक है अनुपात में, तो जो सी का भाग है वो ए के भाग से अनुपात में चार अधिक है, और यहां रियल में रुपए में कितना अधिक है, सोलह सौ अधिक है, तो ये चार सोलह सौ के बराबर हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, चार सोलह सौ के बराबर हो गया भाई।
तो यहां पर मैं लिखूंगा चार सोलह सौ के बराबर, तो एक कितने के बराबर, चार सौ के बराबर। एक का मान कितना, चार सौ। अब एक का मान चार सौ हो गया। आपसे पूछ रहा है सोलह सौ रुपया अधिक हो तो बी का भाग कितना है। भाई बी का भाग पूछ रहा है, तो बी का रेशियो तो यहां पर पांच है ना, बी का रेशियो पांच है, तो चार सौ का गुना सीधा सीधा पांच से कर दो, क्योंकि एक बराबर चार सौ के तो पांच बराबर कितने के, चार पंजे बीस, दो हजार के। ये आपका आंसर आ गया। तो बी का भाग कितना भाई, दो हजार हो गया बी का भाग। दो हजार कहां पर है, सी ऑप्शन में। बात क्लियर हो गई। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर दो अनुपात तीन अनुपात चार हो तो ए बट्टा बी अनुपात बी बट्टा सी अनुपात सी बट्टा ए क्या होगा। देखिए तीन व्यक्ति हैं आपके पास ए बी सी और इनका अनुपात आपको दिया गया, लेकिन आपको यहां बट्टे की फॉर्म में दिया गया है, जबकि आंसर कभी भी अनुपात में बट्टे की फॉर्म में नहीं दिया जाएगा। ठीक है, अनुपात में बट्टे वाली फॉर्म में आंसर नहीं होता, गलत होता है। लेकिन हमें जो दे रखा वो करते हैं। हमारे पास ए का मान कितना भैया, दो है, मालूम है आपको। बी का मान तीन है, सी का मान चार है। तो ए का मान मेरा कितना है, दो, तो मैं दो रख लूं, बट्टे में आ जाएगा बी, और बी का मान मेरा कितना है, तीन है, तो तीन रख लूंगा, अनुपात है। बी का मान मेरा तीन है तो तीन रख लूंगा, ठीक है। सी का कितना भाई, सी का चार है तो चार ले लो, सी का चार है और ए का कितना भाई, ए का दो है, मैंने ले लिया। इसको कटा के मैं छोटा कर सकता हूं, ठीक है, दो दूनी चार, दो एक कम दो, छोटा कर लिया मैंने, तो सही फॉर्म में क्या हो जाएगा, दो बट्टे तीन अनुपाते तीन बट्टे चार अनुपाते दो बट्टे एक। मैंने इसको कटा के छोटा कर लिया ताकि आंसर जल्दी आ जाए, सही आ जाए। क्लियर है, सही आ जाए और जल्दी आ जाए। अब मैं क्या करूंगा, तीन चार एक का एलसीएम ले लूंगा, कितना हो जाएगा भाई, एलसीएम बारह हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, एलसीएम बारह हो गया। अब तीन से बारह को कटाऊंगा, चार बार में कटेगा, चार का गुना दो से करूंगा आठ। चार से बारह को कटाऊंगा, तीन बार में कटेगा, तीन का गुना तीन से करूंगा नौ। एक से बारह को कटाऊंगा, बारह बार में कटेगा, बारह का गुना दो से करूंगा तो चौबीस। आपका आंसर आ गया ये आठ नौ चौबीस। किस अनुपात में भाई, किस ऑप्शन में, आठ नौ चौबीस आपके सी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अट्ठाईस लीटर मिश्रण में पेट्रोल तथा तेल का अनुपात पांच अनुपात दो है, इसमें कितना तेल और मिलाया जाए कि यह अनुपात दो अनुपात एक हो जाए। भाई कितना तेल हम इसमें और मिला दें कि इसका जो अनुपात है वो हमारा कितना हो जाए, दो अनुपात एक हो जाए। भाई बहुत बढ़िया प्रश्न है यहां पर, ये बहुत बढ़िया। यहां पर मैं इसे होमवर्क के लिए देना चाह रहा हूं प्रश्नों को, वैसे तो होमवर्क के लिए, लेकिन मुझे लग रहा है नहीं कर पाएंगे बच्चे। पेट्रोल पेट्रोल और तेल की बात उसने कही है, पेट्रोल और तेल की, ठीक है। मिश्रण है मेरा 28 लीटर का, ठीक है। अनुपात दे रखा है मेरे पास पांच अनुपात दो, जो तेल का और पेट्रोल का अनुपात है वो पांच अनुपात दो है, तो मैं यहां पांच लिख लूं, यहां पर दो लिख लूंगा, ठीक है। मेरे पास जो योग है मिश्रण का वो 28 है, तो मैं अनुपात का भी योग कर लूं, पांच और दो सात, तो इस योग में अनुपात के योग से डिवाइड कर दूंगा तो कितनी बार जाएगा, सात चौके अट्ठाईस, चार बार में, तो चार का गुना मैं पांच से कर दूंगा बीस, चार का गुना दो से कर दूंगा मैं आठ। तो इस 28 लीटर मिश्रण में पेट्रोल कितना आपके पास 20 लीटर है और तेल कितना है आपके पास 8 लीटर है। दोनों की क्वांटिटी आपने अलग अलग यहां पर निकाल ली। अब आपसे कहा गया है कि इसमें कितना तेल और मिलाया जाए, भाई कितना तेल और मिलाया जाए कि अनुपात दो अनुपात एक हो जाए, कितना तेल मिलाया जाए। देखिए पेट्रोल तो हमारे पास 20 है पहले से, ठीक है, पेट्रोल हमारे पास 20 है पहले से, और तेल कितना है मेरे पास 8। लेकिन उसने क्या मिलाने की बात की है कि तेल मिलाने की, पेट्रोल मिलाने की नहीं, तेल मिलाने की उसने बात की है। तो तेल पहले से हमारा 8 है, कह रहा है कितना तेल मिलाना नहीं पता, कितना मिलाना तो एक्स मिला लेते हैं, मिला लिया एक्स, तो कह रहा है कि अनुपात मेरा दो अनुपात एक हो जाए, अनुपात कितना हो जाए दो अनुपात एक, अनुपात का मतलब बटा होता है दो बट्टे एक, ठीक है। एक का गुना बीस से करूंगा तो बीस हो जाएगा बराबर, आठ का गुना दो से करूंगा भाई मैं, आठ दूने का सोलह, दो का गुना एक्स से करूंगा तो प्लस का दो एक्स आ जाएगा, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए यहां पर सोलह इधर आके बीस में से कट जाएगा तो चार बचेगा, चार बराबर इधर कितना टू एक्स, इधर हो गया टू एक्स। अब दो से चार कटेगा दो बार में, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई भाई, एक्स की वैल्यू आ गई दो, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई दो। तो यहां पर हमने क्या कहा था, उसने बोला था कि कितना तेल मिलाया जाए, एक्स को मिलाया गया था, एक्स का मान कितना है दो, इसका मतलब दो लीटर तेल और मिलाया जाए। सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। बात क्लियर हो गई। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न आसानी से क्लियर हो गया। बहुत सारे बच्चे अटक जाते थे इस प्रश्न में, मुझे मालूम था, अब नहीं अटकना, अब तो करके ही आना है। वीडियो को शेयर करना है अधिक से अधिक, याद रखना इस बात को, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।